My dear students, welcome you all. My name is Lamia Naseem और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस लाइव सेशन को। बेहतरीन तरीके से हम hydraulic machine पढ़ रहे हैं। बहुत ही छोटा सा सब्जेक्ट है, कहने को तो बहुत छोटा है और कहने को बहुत बड़ा भी है, इसको सौ घंटे भी पढ़ाया जा सकता है, कोई लिमिट नहीं है hydraulic machine की, कोई भी लिमिट नहीं है। बट हम उतना पार्ट कवर करने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें SSC JE के मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस आप कवर कर ले जाओ, और यही मेरा टारगेट है। जैसे कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस खुद से भी सॉल्व कर रहे होगे, देख रहे होगे कि टरबाइंस के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, स्पेसिफिक स्पीड से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, डिग्री ऑफ रिएक्शन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, individual Pelton turbine, Francis turbine, Kaplan turbine से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और वो सारी चीज़ें हम लगातार कवर करते हुए चल रहे हैं। अगर मैं लास्ट सेशन की बात करूं, हमने रिएक्शन turbine को शुरू करा था। रिएक्शन turbine की वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में बात करी थी कि कोई भी रिएक्शन turbine होगी तो वो किस तरीके से वर्क करने वाली है, कैसे फ्लूइड रेडियली इन करता है, कैसे फ्लूइड रेडियली आउट होता है, इनवर्ड फ्लो रिएक्शन turbine क्या होती है, आउटवर्ड फ्लो रिएक्शन turbine क्या होती है, रिएक्शन turbine में ड्राफ्ट ट्यूब का यूसेज क्या है, ड्राफ्ट ट्यूब क्यों पिक्चर में आया, ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। उसके बाद रिएक्शन turbine का एक बेहतरीन एग्जाम्पल जिसका नाम है francis turbine, उसके वर्किंग प्रिंसिपल को डिस्कस करा था। क्या आप लोग यहाँ तक सारी चीजें कवर कर चुके हो? जल्दी से मुझे बता दीजिए। Very good morning star Mudassir, very good morning Navneet, दिल का राजा है, very good morning, good name. Shivam good morning. 2024 के लिए कब क्लासेस कब से स्टार्ट हो जाएगा बेटा? जल्दी आएगा 2024 के लिए बैच, ठीक है। अभी तो जो 23 का हमारा टारगेट चल रहा है हम उस पर टारगेट कर रहे हैं, बट डेफिनेटली 24 के लिए भी आपको जल्दी ही बैचेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो तो आप 23 वाला बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। उससे क्या होगा कि आप रिकॉर्डेड अगर देखना चाहो, क्योंकि जनरली मैंने देखा है जितने भी कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है वो लाइव सेशंस ले नहीं पाते हैं, उनके कॉलेज की टाइमिंग आ जाती है, कई बार ट्रैवलिंग में उनका टाइम चला जाता है, तो फिर रिकॉर्डेड में तो आप आ, कोई भी बैच लेके परचेस करके आप पढ़ाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट हाँ, अगर आप डेडिकेटेडली चाहते हो कि मुझे लाइव ही देखना है और मुझे 2024 के लिए बैच चाहिए, तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, जल्द ही आपको बैचेस 24 के लिए भी देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। शुरू करते हैं। आज का हमारा एजेंडा क्या है पहले मैं आपको ये समझा देती हूँ बेटा। वर्किंग प्रिंसिपल डिस्कस करना है, ठीक है। फ्रांसिस एंड fourneyron turbine का लास्ट क्लास में I think हम लोगों ने यहीं से शुरुआत करी थी, अब यहीं से वापस से कंटिन्यू करेंगे। अगर मैं आपको स्टार्टिंग की कुछ स्लाइड्स दिखाऊं तो francis turbine के बारे में हमने जान लिया था कि francis turbine एक इनवर्ड फ्लो रिएक्शन turbine है जहां पर रेडियल कर्व्ड ब्लेड का इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है ना। ये और ये किसने दिया था? एक अमेरिकन इंजीनियर ने दिया था। जो भी हाईलाइटेड पार्ट था उसको मैं फिर से हाईलाइट कर देती हूँ। एक ये बात ध्यान रखनी थी, ठीक है। दूसरी ये बात ध्यान रखनी थी, एग्जिट ऑफ the turbine पर रेडियल डिस्चार्ज मिलेगा। तीसरी आपको याद रखना था मॉडिफाई करा गया, इसको मॉडिफाई करा गया मॉडर्न francis turbine में, ठीक है, जो कि क्या थी आपकी मिक्स्ड फ्लो turbine थी। ये कुछ बातें ऐसी थी बेटा जो आपको ध्यान रखनी थी, ठीक है। वेलोसिटी ट्रायंगल की बेटा अगर अपन लोग बात करें तो आपको ये भी थोड़ा सा दिखा देती हूँ, फिर आपके कमेंट्स पर भी आती हूँ, ठीक है। आराम से पढ़ेंगे, कोई जल्दी वाली बात नहीं है। ये we one था, ये रिलेटिव वेलोसिटी मिली थी वी आर वन, और फिर यहाँ से ब्लेड की जो you one velocity थी उसको उठा के अपन लोगों ने यहाँ पर रख दिया था, तो एक ये ट्राइंगल मिल गया था हमें। फिर उसके बाद हमने क्या करा था, ये एक अपन लोगों ने कंपोनेंट्स करे थे। किसके कंपोनेंट थे ये? We one के कंपोनेंट थे, वी वन कॉस अल्फा। यहाँ पर जो आपको बेटा वी डब्ल्यू वन देखने को मिल रहा है, ये क्या है? V one cos alpha one है, ठीक है। और यहाँ पर बेटा जो आपको वी एफ वन देखने को मिल रहा है, ये क्या है? V one sine alpha one है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। We one के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है आपका वर्ल कंपोनेंट और दूसरा आपका होता है फ्लो कंपोनेंट, ठीक है। ढूंढ रहा था ये चैप्टर <laughs> चलो कोई नहीं। कॉलेज का कोर्स कंप्लीट होते होते बैच की वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगा। हाँ ये बात तो है, बैच की वैलिड, मगर बैच की वैलिडिटी ख़त्म होते होते आप सारे सब्जेक्ट्स भी तो पढ़ लोगे, अल्टीमेटली पढ़ना तो आपको ही है ना। और इतना इतना कम प्राइस पर बैच है कि आप वापस से उसको रिन्यू कर सकते हो, ठीक है ना। दो हज़ार रुपये का भी चल रहा है, दो जून तक ऑफर है तो दो ही हज़ार का बैच है, कोई भी बैच लोगे दो हज़ार रुपये का पड़ेगा आपको। अदरवाइज़ वैसे जनरली देखोगे तो तीन हज़ार रुपये का बैच बिकता है, ठीक है। आप अपने हिसाब से डिसीज़न ले लो, ठीक है। मुझे बस ऐसा फील हुआ कि आप अगर वेट करते रहोगे दो तीन चार महीना तो वो भी टाइम आपका चला जाएगा, ठीक है। इस वजह से मैंने आपको सजेस्ट करा कि पहले शुरुआत कर दो। ये बेटा क्या मिलेगा, ये आपको यहाँ पर मिलेगा वी एफ टू, जो कि किसके बराबर होगा, we to के बराबर होगा। बताया था ना रेडियल डिस्चार्ज होगा, रेडियल डिस्चार्ज होगा, ठीक है जी। तो ये आ गया। उसके बाद ये वाली लाइन को थोड़ा भूल जाना। ये क्या है बेटा, ये you to है, ये क्या है, बीटा टू है। यहाँ पर ये क्या मिल रहा है, वी आर टू मिल रहा है। और यहाँ पर अल्फा टू तो आप देख ही सकते हो नब्बे डिग्री आपका हो चुका है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो सकता है। टाइम एक्सपेंड होगा क्या मैम? एक बार मैं बात कर लेती हूँ, ठीक है। हमारी क्लास तो मंडे को भी होगी, मंडे को कैप्लान एंड प्रोपेलर turbine शुरू करेंगे। एक दिन का मुझे मोहलत दे दो, let me talk with the team कि उनका ट्वेंटी फोर के लिए क्या प्लान है, और अगर कोई बच्चा ट्वेंटी फोर के लिए ले रहा है तो क्या वैलिडिटी एक्सटेंड हो सकती है, क्या हो सकता है, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी मंडे को, ठीक है। मंडे को कौन सी डेट पड़ रही है? अच्छा हाँ, मंडे को तो आपका ऑफर भी चला जाएगा। चलो मैं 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 ग्रुप पर आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, ये ग्रुप है ना, दो तीन बजे तक जो है मैं इस ग्रुप पर इन्फॉर्म कर दूंगी। Capital P W Lamia ma'am at the rate से सर्च करना, टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जाके मैं इन्फॉर्म कर दूंगी। चलो शुरू करते हैं, रेडी हो जाओ भाई। अभी हम लोग शुरू करने जा रहे हैं सारा कैलकुलेशन, ठीक है, सारा कैलकुलेशन। अगर मैं पावर के टर्म में बेटा बात करूं तो सबसे पहले यहाँ पर हमें कौन सी पावर मिलेगी, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए। सबसे पहले हमें कौन सी पावर मिलेगी यहाँ पर, आंसर करो। The first power जो आपको मिलने वाली है, पूरे पावर प्लांट को, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट को ऑब्जर्व करो, सबसे पहली पावर कौन सी मिलती है? जो आप बोलोगे वही अपन लोग यहाँ पर चपका देंगे, ठीक है, जो आप बोलोगे वही चपका के वही बता दूंगी। बताइए, हाँ वेट कर लो, मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। उसी टेलीग्राम पर मैं एक मैसेज आपको डलवा दूंगी तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। <clears throat> कोल एनर्जी, <laughs> अरे नहीं भाई, हाइड्रोलिक एनर्जी, कोल में कहाँ चले गए हम लोग? यहाँ पर थर्मल वाला पावर प्लांट नहीं बात कर रहे हैं, रैंकाइन साइकिल की बात नहीं चल रही है, यहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट की बात चल रही है। यहाँ वाटर है, कोल नहीं है। कहाँ से आए हो अभिजीत, पहली क्लास है क्या आपकी? हाइड्रोलिक पावर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, जो हमारे डैम्स बनते हैं ना, जहाँ पर वाटर रिसोर्सेज होते हैं इन टर्म्स ऑफ रिवर, तो वहां पर हम क्या करते हैं, डैम बना के जो पानी के पास वाटर की एनर्जी है, वाटर एनर्जी जिसे बोलते हैं, हाइड्रोलिक एनर्जी जिसे बोलते हैं, उसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, रनर को रोटेट कराते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहली पावर आपकी होगी हाइड्रोलिक पावर। देखो बेस बना हुआ है तो अभी कुछ करना नहीं पड़ेगा, ठीक है, तुरंत समझ जाओगे। हाइड्रोलिक पावर की अगर हम बात करें तो पावर का सिंपल फॉर्मूला जो होता है वो आपका होता है P is equal to the rho Q G, और यहाँ पर कौन सा H रखते हैं बेटा, नेट हेड। क्यों नेट हेड रख रहे हैं? क्योंकि पेन स्टॉक में लॉसेज होने के बाद आपको मिलता नेट हेड है। समझाया था, फिर से समझा देती हूँ। रिजर्वायर के पास ग्रॉस हेड होता है, मगर आपको turbine के इनलेट पर नेट हेड मिलता है क्योंकि पेन स्टॉक में फ्रिक्शनल लॉसेज हो चुके होते हैं। ये फ्रिक्शनल लॉसेज हम फ्लूइड मैकेनिक्स में निकालते थे with the help of Darcy Weisbach equation, F L V square upon two into G into D, ठीक है। तो इसकी मदद से हम लॉसेज निकाल लेते थे। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एच जी क्या है, एच जी हमारा होता था gross head, this is your gross head, gross head, ठीक है। और एच क्या है, एच आपका है नेट, नेट हेड। एच क्या है बेटा, नेट हेड, ठीक है। तो यहाँ पर नेट हेड लेते हैं क्योंकि वही हमारे लिए अवेलेबल होता है। दूसरी पावर की अगर अपन लोग बात करें तो कौन सी पावर बेटा डिस्कस करी थी, रनर पावर, ठीक है ना। दूसरी पावर कौन सी थी, रनर पावर थी। चलो रनर पावर आपको दिखा देती हूँ। रनर पावर, रनर पावर। अब ये रनर पावर क्या थी, इसका हमने पूरा फॉर्मूला बनाया था। कौन सी इक्वेशन बनाई थी बता पाओगे? इक्वेशन का नाम भी लिखा था, कौन सी इक्वेशन थी, कौन सा लॉ था, कि, किस तरीके से बनाया था बताइए। रनर पावर कैसे बनाई थी? पावर क्या लिया था? टॉर्क इनटू एंगुलर वेलोसिटी। फिर टॉर्क क्या था? Rate of change of angular momentum. Angular momentum निकाल के डिफरेंस लेके हमने पावर की इक्वेशन बनाई थी। ये कौन सी पावर थी? रनर पावर थी। और इस इक्वेशन का नाम क्या था, जल्दी से मुझे बताइए। हाँ थर्मल में चले गए <laughs> मुझे पता चल गया था आप थर्मल में चले गए हो, बाहर आ जाओ भाई, उसको अलग से पढ़ेंगे सिर्फ थर्मो वाले, ठीक है, मतलब मैकेनिकल वाले। सिक्स एम में है मैकेनिकल से बैच, ठीक है। SSC je की तैयारी कैसे करोगे? आइलर इक्वेशन। चलो भाई देखो, मैं थोड़ा सा आपको पढ़ा लूँ और फिर उसके बाद लास्ट के टेन मिनट सिर्फ आपकी क्वेरीज के लिए होंगे। आपको जो पूछना है आप पूछ लेना, मैं अच्छे से जवाब भी दे पाऊंगी, ठीक है। वरना क्या होगा, मैं टाइम दे नहीं पाऊंगी, क्योंकि इधर थोड़े बच्चे बैठे हुए हैं पढ़ने के लिए, थोड़े बच्चे बैठे हुए हैं डाउट पूछने के लिए। लास्ट में सारे डाउट्स एक साथ लेती हूँ, ठीक है। फॉर्मूला था बेटा एम डॉट, फॉर्मूला था V W one U one minus V W two U two, ठीक है। जहां पर V W one V W two हम कैसे रखते थे? विद साइन। वो हम वेलोसिटी ट्रायंगल में देखते थे कि वी डब्ल्यू वन पॉजिटिव होगा कि वी डब्ल्यू वन नेगेटिव होगा। अब जैसे कि बेटा आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, जब हम यहाँ पर वेलोसिटी ट्रायंगल देखते हैं तो हमको पता चलता है रेडियल डिस्चार्ज होने की वजह से V2 तो सिर्फ VF2 के बराबर है, और हमने देखा था कि यहाँ पर VW2 क्या हो गया है, जीरो हो गया है। क्यों? क्योंकि देखो कंपोनेंट वर्टिकल है, मतलब वेलोसिटी वर्टिकल है, तो कोई हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो मिलेगा नहीं। अगर वेलोसिटी ऐसे आती तो एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो जाता, एक वर्टिकल कंपोनेंट हो जाता, मगर वेलोसिटी कैसे आई है, डायरेक्ट वर्टिकल आई है, तो ये डायरेक्ट किसके बराबर हो जाएगी, फ्लो कंपोनेंट के। तो वर्ल कंपोनेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और अल्फा टू भी यहाँ पर कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री, ठीक है ना, नब्बे डिग्री हो जाएगा। अगर यही कंडीशन मैं यहाँ पर उठा के पुट कर दूं तो आपको भी समझ आ रहा होगा कि ये वाला जो टर्म है ये जीरो हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। तो कितना पावर मिल जाएगा, ये पावर आपको मिल जाएगा। देखो एम डॉट की जगह क्या रख सकते हैं, एक और फॉर्मूला बता देती हूँ। फ्लूइड मैकेनिक्स में काइनेमेटिक्स पढ़ते हैं, वहां पर प्रूव करते हैं कि mass flow rate density into discharge के बराबर होता है। एम डॉट किसके बराबर होता है, रो इंटू क्यू के। यहाँ पर रख दीजिए बेटा, रो हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, और साथ में क्या आ जाएगा, वी डब्ल्यू वन आ जाएगा, you one आ जाएगा, आप देख सकते हो एक पावर अपन लोगों को ये मिल गई। इसके बाद जो शाफ्ट पावर होती है वो तो मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन में डायरेक्टली देगा, क्यों? क्योंकि मैकेनिकल लॉसेस कुछ भी हो सकते हैं, मैकेनिकल लॉसेस कुछ भी फिक्स नहीं है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि किसी एक इंसान के पास वो मशीन है, वो यूज़ कर रहा है, वहाँ पर जो turbine यूज़ हो रही है वो प्रॉपर लुब्रिकेशन दे रहा है, प्रॉपर सर्विसिंग करा रहा है, तो उसके पास मैकेनिकल लॉसेस कम होंगे। उसी के साथ साथ एक कोई दूसरा बंदा है, वो भी सेम turbine इस्तेमाल कर रहा है, मगर ना ही कभी भी ऑयल प्रोवाइड कराता है मैकेनिकल कंपोनेंट्स को, ना ही कभी भी सर्विस कराता है, तो उसकी मैकेनिकल एफिशिएंसी डाउन हो जाएगी, लॉसेस बढ़ जाएंगे क्योंकि, ठीक है ना। तो मैकेनिकल लॉसेस एक ऐसी चीज़ है जो वेरी करती है, अलग अलग turbines के लिए अलग अलग वैल्यू मिलेगी। तो वो आपको मैकेनिकल सॉरी शाफ्ट पावर जो है या तो वो आपसे निकलवा लेगा या बाकी सारी चीज़ें देके, या तो वो आपको दे देगा। आपसे ऐसे नहीं बोलेगा कि खुद से शाफ्ट पावर जाके निकाल लो, क्योंकि उसको भी पता है कि मैकेनिकल लॉसेस आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, हम ही को देना पड़ेगा सारे मैकेनिकल लॉसेस, ठीक है। तो हाइड्रोलिक पावर हो गई, रनर पावर हो गई। यहाँ पर मैं लिख ज़रूर देती हूँ, यहाँ पर मैं एक बार लिख ज़रूर देती हूँ। तीसरी तरह की जो पावर होती है वो हमारी होती है शाफ्ट पावर। शाफ्ट पावर, इस शाफ्ट पावर को हम P से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, कई बार बच्चों को कंफ्यूजन भी होती है, मैम ये भी P है, ये भी P है, ठीक है। तो ये बच्चों वाली कंफ्यूजन आप जीवन में नहीं रखनी, अब आप बड़े हो गए हो, याद रखना ये हाइड्रोलिक पावर है, ठीक है, ये रनर की पावर है, ये पी आर है, सब एक जैसे दिखते हैं। और ये P क्या है, ये शाफ्ट की पावर है। तो ये बराबर हो जाएगा रनर पावर, रनर पावर, और फिर जो रनर वगैरह सब रोटेट हुए हैं, शाफ्ट रोटेट होती है, मैकेनिकल लॉसेज होते हैं, वो मैकेनिकल लॉसेज आपको यहाँ पर माइनस करने पड़ेंगे, मैकेनिकल लॉसेस, ठीक है जी। तो ये बेटा छोटी सी चीज़ है, आप इस चीज़ को ध्यान में रखना। यहाँ पर मैंने इसको भी डब्बे में बंद कर दिया, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए, हमको एफिशिएंसीज चाहिए। हम सिंपल कर क्या रहे हैं, हम francis turbine में सारे परफॉर्मेंस पैरामीटर की एनालिसिस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग निकाल लेते हैं हाइड्रोलिक एफिशिएंसी। बताओ फॉर्मूला क्या बताया था, शुरू से मेरे साथ बने हुए हो। हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या था? मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि हमेशा एफिशिएंसी याद रखो आउटपुट अपॉन इनपुट, ठीक है। हाइड्रोलिक की बात हो रही है तो मतलब इनलेट पर हाइड्रोलिक पावर से रिलेटेड बात हो रही है, तो एज अ इनपुट आपने इसको कौन सी पावर दी, हाइड्रोलिक पावर दी। एज अ आउटपुट आपको क्या मिला, रनर पावर मिली। तो आउटपुट अपॉन इनपुट अगर बेटा एफिशिएंसी है तो आप खुद सोचो कि क्या hydraulic efficiency runner power upon hydraulic power नहीं हो जाएगी? मैम बिल्कुल हो जाएगी, सही बात लिखी आपने। रनर पावर अभी अभी हमने सॉल्व करा, क्या निकाला, rho Q V W one U one divided by hydraulic power कितनी निकाली, rho Q G into net net head.
अब देख सकते हो बेटा ये रो क्यू रो क्यू दोनों में समान है, कट जाएंगे और आपको बेहतरीन हाइड्रोलिक एफिशिएंसी का फॉर्मूला मिल जाएगा। अगर कोई आपसे बोलता है कि परसेंटेज में निकालो तो करना कुछ भी नहीं है, आपको निकाल लेना है V W one U one divided by G into net head और साथ में 100 का गुणा करा देना, आपको जो हाइड्रोलिक एफिशिएंसी है वो मिल जाएगी परसेंटेज में। ठीक है, तो पहला डब्बा हमने यहाँ पर बंद कर लिया, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है, बताऊंगी सूरज कुमार, थोड़ा सा टाइम दे दो, 5-10 मिनट का, थोड़ी सी चीज़ें करा दूं, एक टॉपिक खत्म हो जाए फिर आप लोगों से बातचीत करते हैं। ठीक है, थोड़ा सा वेट कर लो बस। हाइड्रोलिक एफिशिएंसी हमारी यहाँ पर आ चुकी है, फॉर्मूला याद रखना V W one U one upon G H, क्योंकि जब भी कभी आपसे सवाल पूछेगा तो इसी तरीके से पूछेगा कि एक francis turbine है जिसका नेट हेड इतना है, वर्ल वेलोसिटी इतनी है, ब्लेड की वेलोसिटी इतनी है, ठीक है ना, या बोल देगा पेरीफेरल या टेंजेंशियल वेलोसिटी इतनी है और उसकी हाइड्रोलिक एफिशिएंसी बताओ, तो निकालना आपको इसी तरीके से। ठीक है, अच्छा यहाँ पर ये जो हमने हाइड्रोलिक एफिशिएंसी निकाली है ना, अब बात अगर हम लोग करें कि जनरली francis turbine में कितने परसेंट हाइड्रोलिक एफिशिएंसी हमें मिलती है, तो याद रखना 85% से लेकर 90% तक ये एफिशिएंसी आपकी वेरी करती है। ठीक है, 85% से लेकर 90% तक। ये भी सवाल कई बार पूछ लेता है। और मैं आपको SSC JE का लेटेस्ट पैटर्न बताऊं, 2018 के बाद से डेटा बेस्ड क्वेश्चन काफ़ी सारे पूछे जा रहे हैं, specially fluid mechanics and hydraulic machine में। आप जाके एक बार देखना, बोइंसी के भी अगर आप क्वेश्चन देखोगे आपको कई सारी शिप्स की मेटासेंट्रिक हाइट पूछ के उसने रखा है। थर्मोडायनेमिक्स अगर आप देखोगे, अगर आप मैकेनिकल के हो, कई सारे थर्मोमीटर की टेम्परेचर रेंज पूछ के रखा है। ठीक है, तो डेटा बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आजकल, आपको डेटा याद रखना चाहिए, फायदे में रहोगे आप और क्वेश्चन करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो भी बढ़ जाएगी। तो याद रखना, the hydraulic efficiency range is, the hydraulic efficiency, the hydraulic efficiency ranges from 85%, 85% to 90%। ठीक है जी, 85% से लेकर बेटा 90% तक ये आपका वेरी करता है। आगे चलें, ठीक है, हाइड्रोलिक एफिशिएंसी अच्छी तरीके से समझ आ गई। अब हम लोग बात करते हैं mechanical efficiency of Francis turbine. ये सारा कैलकुलेशन बेटा फ्रांसिस के लिए ही चल रहा है, तो याद रखियो mechanical efficiency of Francis turbine. देखो मैकेनिकल एफिशिएंसी, मैकेनिकल एफिशिएंसी।
मैकेनिकल एफिशिएंसी, ठीक है। अच्छा ये बताइए मुझे मैकेनिकल एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होगा? आप बताओ, मैं कैलकुलेट करके आपको दे दूंगी। Shaft power upon hydraulic power, बहुत ही बेहतरीन। अब क्या है, रनर पावर, रनर रोटेट हो रहा है, मैकेनिकल आपको वर्क मिल रहा है, और यही मैकेनिकल वर्क आप किसको देना चाह रहे हो, शाफ्ट को देना चाह रहे हो। मगर होता क्या है बेटा, जो रनर रोटेट कर रहा है इस रोटेशन के बीच में कुछ लॉसेस भी हो जाएंगे। जैसे कि जब पेन स्टॉक से फ्लूइड उठाया, पेन स्टॉक के थ्रू रिजर्वायर से, तो लॉसेज हुए। फिर वो जब रनर को मिला तब लॉसेज हुए। अब रनर शाफ्ट को देगा, उसके बीच में भी लॉसेज होंगे। तो लगातार आपको लॉसेज देखने को मिलते हैं। तो शाफ्ट पावर अलग होती है, रनर पावर, रनर पावर अलग होती है। अच्छा ये बताइए कि अगर शाफ्ट पावर रनर पावर एक हो जाए तो इसका मतलब है कोई भी लॉस नहीं होगा। उस केस में जो मैकेनिकल एफिशिएंसी है वो हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगी, बट ऐसा होता नहीं है, ठीक है ना, ऐसा बेटा होता नहीं है। तो यहाँ पर अगर मैं मैकेनिकल एफिशिएंसी की बात करूं तो हमें मिलेगा shaft power upon runner power, ठीक है। तो जैसे कि मैंने मैंने आपको बताया था बेटा कि शाफ्ट पावर आपसे या तो निकलवाएगा या तो आपको क्वेश्चन में देगा, दो में से एक ही काम होंगे। तो इसको मैंने पीएस रख दिया है। रनर पावर आप निकाल चुके हो, कितना निकाला था, M dot V W one U one. बहुत ही काम का फॉर्मूला है, याद रखियो, ठीक है। अब यहाँ पर इसको आपको ध्यान रखना है। ओवरऑल एफिशिएंसी इसके बाद हमने बात करी थी। अच्छा यहाँ पर हम ओवरऑल एफिशिएंसी क्या लिखेंगे जरा बताइएगा, लेट्स सी कि आपको याद है कि नहीं। Overall efficiency, overall efficiency, overall efficiency क्या होगी कि पूरे पूरे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट को आप ऑब्जर्व करो, फाइनली आपको कितना मिला और इनिशियली इनपुट पर आपने कितना दिया और फाइनल आउटपुट आपको कितना मिला। तो आप बोलोगे कि मैम फाइनल आउटपुट तो हमारा शाफ्ट पावर था और इनिशियल जो पहला इनपुट था हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट को वो हाइड्रोलिक पावर थी। तो यहां से समझ आता है कि ये जो हमारी ओवरऑल एफिशिएंसी होगी, ये ओवरऑल एफिशिएंसी हो जाएगी शाफ्ट पावर डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, hydraulic power, shaft power divided by hydraulic power, ठीक है। तो ये आपको फॉर्मूला मिल जाता है। यहाँ पर आप चाहो तो एक स्टेप और बढ़ा सकते हो, आप लिख लो overall efficiency shaft power PS है डिवाइडेड बाय हाइड्रोलिक पावर है rho Q G into H, और ये एक और के बराबर होता है mechanical efficiency into hydraulic efficiency, ठीक है। तो जनरली होता क्या है कि ओवरऑल एफिशिएंसी हम हमेशा मैकेनिकल और हाइड्रोलिक के मल्टीप्लिकेशन से ही निकाल लेते हैं। एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, एक SSC je में क्वेश्चन भी आया था कि francis turbine है, मैकेनिकल एफिशिएंसी अस्सी परसेंट है, हाइड्रोलिक एफिशिएंसी पिचहत्तर परसेंट पिचहत्तर परसेंट है या कुछ नब्बे परसेंट है, कुछ भी बोल दिया और पूछ लेता है ओवरऑल एफिशिएंसी। तो सिंपल फॉर्मूला भी अगर आप याद होगा, दोनों एफिशिएंसी का आप मल्टीप्लाई करा के ओवरऑल एफिशिएंसी आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है ना। Product of mechanical efficiency and hydraulic efficiency. अगर मैं ओवरऑल एफिशिएंसी के रेंज की बात करूं तो बेटा यहाँ साइड में मैं एक रेंज लिख के दे रही हूँ। इसकी जो रेंज होती है, इसकी जो बेटा रेंज होती है ये आपकी क्या होती है, कोई बताएगा मुझे? किसी के पास अंदाज़ा है? अस्सी परसेंट से लेकर बेटा नब्बे परसेंट तक वेरी करती है। अस्सी परसेंट से लेकर नब्बे परसेंट तक ओवरऑल एफिशिएंसी आपकी वेरी करती है, ठीक है। अब बात करते हैं डिग्री ऑफ रिएक्शन क्या है, ठीक है। डिग्री ऑफ रिएक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि ये बताता है कि टोटल एनर्जी में जो हमारे पास टोटल एनर्जी है उसमें प्रेशर एनर्जी का चेंज हम कितना कर पाए। डिग्री ऑफ रिएक्शन क्या बता रहा है भाई, जितनी भी रिएक्शन टर्बाइंस हैं सबके पास kinetic energy plus pressure energy है, सबके पास kinetic energy plus pressure energy है, तो ये दोनों मिला के क्या हो गया, टोटल एनर्जी। अब डिग्री ऑफ रिएक्शन आपको बताएगा कि इस टोटल एनर्जी में प्रेशर एनर्जी का चेंज कितना आया है, क्योंकि हम प्रेशर एनर्जी को चेंज कर रहे हैं ना, लगातार प्रेशर एनर्जी को हम काइनेटिक एनर्जी में बदल रहे हैं। कैसे? केसिंग के एरिया को चेंज करा के। गाइड वेन्स में भी कई बार हम ब्लेड्स इस तरीके से लगाते हैं कि एरिया हमारा लगातार चेंज होता रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर डिग्री ऑफ रिएक्शन की कैलकुलेशन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, थोड़ी लेंदी है बट आपके मेंस के एग्जाम में भी पूछ ली जाती है, ठीक है ना। डिग्री ऑफ रिएक्शन तैयार हो भाई कैलकुलेशन करने के लिए कि मैं डायरेक्ट फॉर्मूला दे दूं, जैसा आप बताओ, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्मूला चाहिए मैं डायरेक्ट भी दे सकती हूँ। आप कहोगे कि मैम नहीं प्रूफ करा के ही दे दो ताकि जो है याद हो जाए चीज़ें, तो मैं वैसा भी कर सकती हूँ, ठीक है। देखो इसका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, एक वर्टिकल कंपोनेंट, इसके बाद अपन के पास क्या था, रिलेटिव वेलोसिटी थी, रिलेटिव वेलोसिटी थी। एग्जिट पर क्या मिला था, फ्लूइड रेडियली आउट हुआ था, ये ब्लेड एंगल से रेडियल आपको रिलेटिव वेलोसिटी देखने को मिल रही थी। उसके बाद ये आपको you to मिल गया था, ठीक है। सब बना देते हैं। ये है we to जो कि बराबर है वी एफ टू के, ये आपका है बीटा टू, ये आपका है अल्फा टू, यहाँ से लेकर यहाँ तक you to, ध्यान से समझना, याद हो जाने चाहिए ये सारे, ठीक है। U2 का डायरेक्शन किधर होगा, इधर होगा, क्योंकि जब भी कभी आप ब्लेड के दोनों एंड्स देखोगे आपको इधर ही जाते हुए नजर आएंगे, ठीक है जी, याद रखियो, ब्लेड तो आगे ही जाएगा ना, तो डायरेक्शन याद रखना। ये क्या होगा, ये हो जाएगा वी आर टू, ठीक है। ये आपका हो गया वी वन, ये हो गया वी आर वन, ये हो गया वी एफ वन, और इसका कंपोनेंट इधर की तरफ जो टूटेगा वो क्या होगा, वी डब्ल्यू वन, और यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या मिलेगा, इसको मैं ऐसे लिखती हूँ, ऊपर बनाती हूँ, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको मिलेगा वी डब्ल्यू वन और ये आपका होगा you one, ठीक है। अगर आप यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस देखना चाहो तो ये कितनी हो जाएगी, ये आपकी हो जाएगी बेटा वी डब्ल्यू वन से you one को माइनस कर दो, ठीक है। क्या माइनस कर दो, वी डब्ल्यू वन से you one को माइनस कर दो, आपको उतनी डिस्टेंस देखने को मिल जाएगी, ठीक है। कुछ बच्चे बोल रहे हैं प्रूफ लिखवा दो, कुछ बच्चे बोल रहे हैं डायरेक्ट फार्मूला लिखवा दो, ठीक है। आप देख लो, ठीक है, डायरेक्ट फार्मूला देख लो और दोनों चीज़ें आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर लो। देखो सबसे पहले तो आप ये समझने की कोशिश करो, हमने एक फार्मूला बनाया था pressure energy change divided by the total energy change, ठीक है। प्रेशर एनर्जी चेंज था क्या बेटा, प्रेशर एनर्जी चेंज था एम डॉट, साथ में हमने लिया था, साथ में हमने लिया था U one U one square minus U two square by two, ठीक है, फिर प्लस लगाया था और यहाँ पर था V R two square minus V R one square by two, और divided by total energy change में क्या था, तीन कंपोनेंट्स निकाले थे, होपफुली आपको याद होगा। एक जनरल सा वेलोसिटी ट्रायंगल लेके हमने इस तरह से इक्वेशन बनाई थी, ठीक है। फॉर्मूला क्या था टोटल एनर्जी चेंज का, M dot V one square minus V two square by two plus U one square minus U two square by two plus V R two square minus V R one square by two. कोई दिक्कत यहाँ तक? यस और नो में जवाब दो। क्या यहाँ पर कोई दिक्कत, परेशानी, समस्या? ये फॉर्मूला देखा हुआ लग रहा है? ऐसा तो नहीं है कि आप बोल रहे हो कि ये क्या लिख दिया, इसके बारे में तो कुछ पता ही नहीं था। <laughs> ऐसा कोई नहीं बोलेगा, जो भी ऐसा बोलेगा उसकी पिटाई हो जाएगी भाई ना। उसका मतलब है वो पिछले लेक्चर नहीं देख रहा है और आने वाले लेक्चर्स को फॉलो कर रहा है। ऐसा नहीं करना है, इसको प्रूफ करा है, ऐसे नहीं लिखवाया था मैंने वहाँ पर भी। अब यहीं से स्पेशली फ्रांसिस के लिए, स्पेशली रिएक्शन टर्बाइंस के लिए हम कैलकुलेशंस को शुरू करेंगे, ठीक है। अब ध्यान से देखो बेटा, अगर मैं क्या करूं, इसमें एक काम कर लेते हैं, प्लस का ऊपर देखना अलग अलग पेन से लिख रहे हैं, ठीक है, प्लस का पहले तो देखो, पहले तो आप इन दोनों को कैंसिल कर दो, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। अब देखो जरा क्या मिला, R is equal to the, ऊपर मैं क्या करती हूँ, एक टर्म ऐड करती हूँ V one square minus V two square by two, ठीक है, प्लस क्या रखा हुआ है U one square minus U two square by two, plus क्या रखा हुआ है V R two square minus V R one square by two. मैंने कौन सा टर्म जोड़ा है बेटा, ये जोड़ा है। अगर मैथ्स के हिसाब से देखोगे तो जो जोड़ा है वो घटा दे तो बात बराबर हो जाएगी। तो मैं क्या करती हूँ, ये प्लस में मैंने जोड़ा, इसको माइनस में मैं घटा भी देती हूँ, V one square minus V two square by two. आप देख पा रहे होगे बेटा, एक टर्म मैंने इस तरीके से जोड़ा और सेम टर्म घटा दिया, तो मैथमेटिकली ये एकदम करेक्ट हो गया। देखो यहां से ये दोनों कैंसिल होंगे, फिर से वही बचेगा जो पहले रखा हुआ है, सिंपल है, ठीक है। अब नीचे देखो क्या बचा है, V one square minus V two square by two plus U one square minus U two square by two plus V R two square minus V R one square by two. आप मुझे बताओ क्या मैं यहाँ पर एलसीएम अलग अलग कर सकती हूँ? मतलब मैं क्या करूँ, ये टर्म एक साथ लेके, ये टर्म बेटा एक साथ लेके इसको साथ अलग कर दूं, माइनस लगाऊं, ये टर्म एक साथ लेके इसके साथ अलग कर दूं, क्या मैं सेपरेशन कर सकती हूँ, दोनों को सेपरेट कर सकती हूँ? सोचो इसके बारे में, क्या ये पॉसिबल है? मैं इसको इसको लेके अलग कर दूं, माइनस लगाऊं, इसको इसको लेके अलग कर दूं। जैसे एलसीएम को जोड़ते हैं वैसे एलसीएम को अलग अलग भी तो कर सकते हैं। सोचो इसके बारे में, जैसे ही आप इसको इसके साथ लोगे क्या वैल्यू मिलेगी, क्या आंसर मिलेगा बताइए, आंसर क्या मिलेगा मुझे बताओ, फाइनल आंसर बताओ कि इसको जब मैं इसके साथ लेके अलग करूंगी तो वैल्यू क्या आएगी। आप बोलोगे कि मैम ऊपर का पूरा टर्म नीचे का पूरा टर्म सेम होगा, दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर क्या मिलेगा, क्या आंसर मिलेगा सोच के बताइए। इस पूरे ब्रैकेट को, नीचे वाला जो ये ब्रैकेट है पूरा ब्रैकेट मैं अलग करके लिखूंगी और फिर माइनस लगाऊंगी, फिर इसको नीचे वाले पूरे ब्रैकेट को अलग करके लिखूंगी। एलसीएम को मैं अलग अलग कर रही हूँ, आंसर बताइए क्या मिलेगा? चेंज ऑफ काइनेटिक एनर्जी मिल जाएगा। <laughs> थोड़ा सा देखो, यहाँ पर कोई एचएम नहीं चल रही है, यहाँ मैथ्स चल रही है। जब मैथ्स चले तो मैथ्स की तरह ही आप उसको ऑब्जर्व करो। ये पूरा ब्रैकेट इस ब्रैकेट के साथ मैं अगर अलग कर दूं, वैल्यू क्या मिलेगी?
वन मिल जाएगा। ऋत्विक ने सही बोला कि ये और ये दोनों मैम सेम है, अगर कहीं पर दो बटे दो लिखा होता है तो दो एक कम दो, दो एक कम दो, वैल्यू वन मिलती है। कहीं पे तीन बटे तीन लिखा होता है, सेम वैल्यू होती है तो वैल्यू वन मिलती है। इसी तरीके से अगर ये ब्रैकेट इस ब्रैकेट के साथ जाएगा, देखो सेम सेम सारी चीजें लिखी हैं, दोनों कट जाएंगे और क्या मिलेगा, वन मिल जाएगा। तो हमें आंसर मिलेगा आर बराबर वन हो गया, माइनस इधर क्या बचा, V one square minus V two square by two और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका V one square minus V two square by two plus U one square minus U two square by two plus V R two square minus V R one square by two. ठीक है, इसी को बेटा एक और फॉर्मेट में हम लिखते हैं, क्या होता है, V W one U one minus V W two U two. ध्यान रखियो, मैं आपको रफ में बता रही हूँ, ये जो पावर निकाली थी ना, M dot V W one U one minus V W two U two, इसी का फॉर्मेट चेंज करा था, V W one U one V W two U two की वैल्यू पुट करके फॉर्मेट बनाया था, V one square minus V two square by two plus U one square minus U two square by two plus V R two square minus V R one square by two. ये दोनों चीजें एक ही हैं, ये दोनों ही क्या हैं, आइलर इक्वेशन है। कंफ्यूज मत होना बेटा कि ये क्या आ गया, इसको हमने एक नए फॉर्म में लिखा था, वो ये फॉर्म था। तो अभी हम चाहे ये लिखें और चाहे इसकी जगह ये लिखें, बात एक ही है। मास से मास कैंसिल कर दो तो ये पूरी वैल्यू किसके बराबर होगी, V W one U one minus V W two U two के। एग्जैक्टली सेम चीज मैं करने जा रही हूँ क्योंकि अल्टीमेटली मुझे इस इक्वेशन को एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखना है। तो देखो बेटा मिलेगा V one square minus V two square by, ये जो टू है मैं ऐसे रख देती हूँ और इस पूरे ब्रैकेट की जगह मैं रख देती हूँ V W one U one minus V W two U two. अब अगर आप यहाँ पर सीसी बना दोगे तो मैं आगे कैलकुलेशन आपको दिखा दूंगी। सिमरन मैम थैंक यू। बताओ बेटा, आंसर करो, आंसर करो, आंसर करो। अब अगर आप यहाँ तक पहुंच के सीसी बना दोगे तो मैं आगे की कैलकुलेशन आपको एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में दिखा दूंगी। इसको बदल के फिर से ये लिख दिया, बताओ क्यों लिखा, रीजन क्या था, क्योंकि मुझे पता था वी डब्ल्यू टू जीरो है तो मेरी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी, हम जल्दी से जल्दी एक फाइनल रिजल्ट तक पहुंच पाएंगे डिग्री ऑफ रिएक्शन के, इस वजह से मैंने इसको बदल के ये लिया आई।
ठीक है। और ऊपर देखो, पी-, पीछे देखो, मैंने इसको अलग अलग क्यों करा, इतने सारे टर्म्स थे, जैसे ही मैंने एक टर्म जोड़ा एक टर्म घटाया, इन दोनों को एलसीएम से अलग करा, सारे टर्म गायब हो गए। ऊपर देखो सिर्फ वन बचा है और ये खाली वी वन वी टू बचा है, ये भी हम आसानी से निकाल लेंगे, ठीक है। तो आप सीसी बना रहे हो, इस वजह से मैं आगे चल सकती हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ, चूंकि यहाँ पर वी डब्ल्यू टू ज़ीरो है, अगर ये ज़ीरो है तो हमारे पास डिग्री ऑफ रिएक्शन आ जाएगा वन माइनस, यहाँ पर मिलेगा आपको V one square minus V two square by two और साथ में आ जाएगा वी डब्ल्यू वन यू वन, ठीक है, वी डब्ल्यू वन यू वन. अब हम कैलकुलेशन शुरू करेंगे। देखो सबसे पहले आप एक चीज़ ये समझो कि जब भी कभी हम francis turbine की बात करते हैं तो फ्लो वेलोसिटी जो मिल रही है ना वी एफ वन और वी एफ टू, उसमें ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलते हैं, मतलब वी एफ वन और V F two almost same ही देखने को मिलता है। So specially for the Francis turbine याद रखना V F one V F two के बराबर आता है, इसको हम सिंपल वी एफ ले सकते हैं, ठीक है। आगे सुनो, वी टू को हमको पता है, वी टू क्या है बेटा, V two simple V F two ही तो है, इसको हम वी एफ ले सकते हैं, ठीक है। टू हो चाहे वन हो, सिंपल वी एफ ले लो, ये francis turbine के लिए मैं आपको बता रही हूँ। अगर मैं वी वन की वैल्यू निकालूं, मुझे वी वन को चेंज करना है, देखो क्योंकि मैंने वी टू को तो वी एफ बना दिया है बेटा ना, वी टू को तो मैंने वी एफ बना दिया है, अब मैं बनाना चाहती हूँ किसको, वी वन को वी एफ के टर्म में। तो आप मुझे बताओ क्या मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकती हूँ V one sine alpha one जो होगा वो वी एफ वन के बराबर होगा। तो आप मुझे बताओ यहाँ से अगर मैं वी वन की वैल्यू निकालूं तो कितनी आएगी, बताइए, ठीक है। जरूर बेटा V F V W one V W two तो आप तब करोगे ना जब हम वी डब्ल्यू वन और वी डब्ल्यू टू की वैल्यू पुट करें। अभी तो हमने कोई वैल्यू पुट ही नहीं करी है, हमने तो डायरेक्ट वी डब्ल्यू टू को काट दिया, तो वहां पर फिर प्लस माइनस का कोई मैटर बनता नहीं है ना। मैं एक चीज आपको बता दूं, मैंने आपको सिंपल बोला V W one U one minus V W two U two हमेशा लेना है। अब जब कैलकुलेशन करेंगे, जब turbine के साथ डील करेंगे, तब हम देखेंगे कि वी डब्ल्यू वन और वी डब्ल्यू टू की जो वैल्यू है वो पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। अब यहाँ पर हम जैसे ही पहुंचे ना वी डब्ल्यू टू जीरो हो गया, तो हमको फिर से प्लस माइनस के लिए टेंशन नहीं लेनी थी। बात समझ आई कि नहीं आई? ऋत्विक आंसर करो मेरी इस बात को, क्या ये चीज़ समझ आई आपको कि जो मैंने बोली है आपको?
और इससे पहले हम क्या पढ़ रहे थे बेटा, पेल्टन turbine पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे कि नहीं? तो पेल्टन turbine में आर जीरो ही हो गया था, तो वहां पर भी कोई टेंशन नहीं थी, डायरेक्ट आर जीरो हो गया था, तो वहां पर भी मौका ही नहीं मिला हमें V W one V W two रखने का। आगे मिलेगा, सेंट्रीफ्यूगल पंप में मिलेगा। हमेशा मैं बोल रही हूँ आइलर इक्वेशन में V W one V W two sine के साथ ही लेना है, मगर अभी तक हमें कहीं पर भी साइन लेने की जरूरत नहीं पड़ी। पेल्टन में गए आर जीरो हो गया, कोई कैलकुलेशन ही नहीं हुई। फ्रांसिस में गए वी डब्ल्यू टू जीरो हो गया, कोई कैलकुलेशन ही नहीं हुई। अब जब कैप्लान में जाएंगे ना तब आपको वैल्यूज मिलेंगी, ठीक है। तो वो एक वो एक चीज आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी। तो आप मुझे बताओ कि अगर मैं यहाँ से V1 की वैल्यू निकालूं तो कितनी आ जाएगी, क्योंकि मुझे क्लियरली दिख रहा है कि मेरा V F one V one sine alpha one के बराबर है, तो we one कितना हो जाएगा बताइए। हाँ, डिग्री ऑफ रिएक्शन, अरे वो टोटल एनर्जी है ना, उसमें अभी भी हमने फ्रांसिस की V W one V W two put नहीं करा है। ये जो डिग्री ऑफ रिएक्शन का फॉर्मूला है ये जनरल फॉर्मूला है ना, ये जनरल फॉर्मूला है जो मैंने लिखा है। अब पेल्टन में जैसे ही जाते हो ऊपर वाले सारे टर्म जीरो कर देते हो तो सब जीरो हो जाता है। फ्रांसिस में जैसे ही गए, जैसे ही V W one V W two की वैल्यू पुट करने गए तो V W two plus zero था, चाहे माइनस जीरो बोल लो, तो जीरो तो जीरो ही है ना, तो वो भी कट गया। तो क्योंकि ये फॉर्मूला तो हमने जनरल बना के रखा है, ठीक है, ये फॉर्मूला तो हमने जनरल बना के रखा है। कहीं पर अगर हमें V W one V W two दोनों साथ में मिलेंगे, हमें रखना पड़ेगा, तो मैं साइन के साथ ही रखूंगी। उस केस में जनरली अगर वी डब्ल्यू टू पॉजिटिव आता है तो मैं, मतलब निगेटिव आता है तो वो यहाँ पर रख के निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव बन जाते हैं। ऋत्विक आप समझ पा रहे होगे क्योंकि ये आपका डाउट है, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पर साइन अल्फा नीचे जाएगा तो ये बन जाएगा V F one upon sine alpha, और वन अपॉन साइन अल्फा क्या होता है, कॉसेक अल्फा होता है, ठीक है। तो आपको थोड़ी ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पर समझनी पड़ेगी, थोड़ी ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पर आपको समझनी पड़ेगी कि जो हमारा वी वन है ये V F one cosec cosec alpha one होगा, ठीक है। और इसको आप V F cosec alpha one भी लिख सकते हो। तो मैं क्या करती हूँ, देखो बेटा डिग्री ऑफ रिएक्शन को निकालना है, ये हो गया वन माइनस वी वन की जगह मैंने रख दिया V F cosec cosec alpha one. अब देखो जरा यहाँ पर क्या लिखा है, V one square minus V two square लिखा है ना, तो मैं इसका भी स्क्वायर कर देती हूँ और इसका भी स्क्वायर कर देती हूँ, माइनस वी टू क्या है, ये भी वी एफ है, तो यहाँ पर वी एफ का स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय कितना मिला, टू मिला।
ठीक है। अब क्या बचा, V W one and V W two. हाँ thank you, thanks a lot. अब देखो वी डब्ल्यू वन और वी डब्ल्यू टू की कैलकुलेशन देखते हैं। क्या आप देखो ऊपर वी एफ वी एफ का स्क्वायर आ रहा है, कॉमन कॉमन आ रहा है, अगर नीचे के टर्म भी मैं कोशिश करूं कि वी एफ में चेंज कर दूं तो मेरे लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी, वी एफ वी एफ कटने लगेगा। बात समझ आ रही है? तो कुछ ऐसा क्या आप इस वेलोसिटी डायग्राम में देख पा रहे हो कि मैं वी डब्ल्यू वन को चेंज कर दूं? थोड़ा सोचना पड़ेगा बेटा, आसान नहीं है। कैलकुलेशन है, वो भी मैथ्स की कैलकुलेशन है, ज्योमेट्री की कैलकुलेशन है, ट्रिग्नोमेट्री की कैलकुलेशन है, आसान नहीं है, ठीक है। मैकेनिकल से बैच करो भाई, SSC JE की तैयारी का मतलब ही यही है कि आपको एक बैच में एनरोल होना है, किसी भी बैच में हो, ठीक है। अच्छा देखो वी डब्ल्यू वन क्या मैं कह सकती हूँ ये V one cos alpha one के बराबर होगा, क्या मानते हो? V one cos alpha one के बराबर होगा। और अभी आपने we one की वैल्यू निकाली बेटा, अभी आपने we one की वैल्यू निकाली, क्या निकाली we one की वैल्यू, क्या निकाली? V F cosec alpha one. देखो ना बहुत लंबा काम है, we one बराबर V F one cosec alpha one. अभी आपने यहाँ पर देखा, देखो इधर दिखा रही हूँ, अभी आपने देखा कि हमारा जो V A one V W one होता है वो वी वन कॉस अल्फा के बराबर होता है। जब मैं we one का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेती हूँ तो वी डब्ल्यू वन मिलता है। थोड़ी देर पहले ही हमने देखा था कि ये जो we one है ये V F cosec cosec alpha one के बराबर होता है, साथ में कॉस अल्फा वन हो जाएगा। अगर मैं कॉसेक को नीचे लेके जाऊंगी तो साइन होगा, और कॉस बाई साइन क्या होता है रे, कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट होता है। तो आंसर मिलेगा cot alpha one. V W one की जगह मैं यहां पर क्या लिख सकती हूं, V F cot alpha one. अब बताओ जी, अब बताओ जी, कोई तकलीफ, दिक्कत, परेशानी, समस्या? अब देखो जरा ध्यान से समझो मेरी बात। U1 अभी बचा हुआ है, मैं लिख सकती हूं यहां पर, ध्यान से देखना, मुझे U1 चाहिए, ठीक है। ये इधर क्या रखा है, VF रखा है, यहां पर क्या रखा हुआ है, ये हमारा है बीटा वन, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, बीटा वन है रिलेटिव वेलोसिटी का, ये हमारा क्या था, अल्फा वन था। तो आप देखो अगर मैं tan बीटा वन लगाऊं तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मिलेगा। देख लो जी, नहीं समझ आ रहा है, देख लो, ऑब्जर्व कर लो। परपेंडिकुलर, ये ट्रायंगल है, ये बेस है, ये हाइपोटेन्यूज है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये एंगल है बीटा वन, ये एंगल है बीटा वन। अब ध्यान से सुनियो मेरी बात, अगर मैं यहां पर tan बीटा वन लगाऊं, थोड़ी सी कैलकुलेशन मैं आपको यहीं पर दिखाती हूं, अगर मैं यहां पर tan बीटा वन लगाऊं तो परपेंडिकुलर तो सीधा VF हो जाएगा और बेस कितना होगा, ये डिस्टेंस कितना है, V W one minus U one.
ठीक है, क्या पूछ रहे हैं? अभी हम पॉलिटेक्निक सिक्स सेमेस्टर में हैं, मैकेनिकल से बैच करूं या फिर SSC JE की तैयारी करूं? अच्छा, आप बोल रहे हो कि सेमेस्टर का पढ़ूं या SSC JE की तैयारी करूं, ये पूछ रहे हो। आपका सवाल में ही क्लैरिटी नहीं है। बैच, अच्छा बीटेक करूं या फिर SSC JE की तैयारी करूं, सॉरी बेटा ये तो इंडिविजुअल चॉइस है ना। देखो मैकेनिकल से हो, सीधी बात बोलूं, अगर बीटेक करने चले भी जाओगे तब भी आपको अपॉर्चुनिटीज़ उतनी ज़्यादा नहीं मिलने वाली, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पे जॉब्स बहुत ज़्यादा कम है, स्पेशली कोर में जॉब्स mechanical Engineers को नहीं मिल रही हैं। जो बच्चे हैं वो बीटेक करने के साथ साथ IT के कोर्सेज कर रहे हैं, वेब डिज़ाइनिंग के कोर्सेज कर रहे हैं, उसके बाद जा वो IT company की तरफ ही रहे हैं, क्योंकि जो मैकेनिकल में बीटेक में सिखाया जा रहा है उसकी रिक्वायरमेंट है ही नहीं मार्केट में। अगर आप मार्केट की मार्केट की रिक्वायरमेंट देखोगे, मैक प्लस टेक दोनों मिला के, मैक प्लस टेक का मतलब है कि हमें मैकेनिकल को थोड़ा IT से जोड़ना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर से जोड़ना पड़ेगा, जिसे हम मैकाट्रॉनिक्स भी बोल सकते हैं। मैकाट्रॉनिक्स हो गया, ये सब की डिमांड थोड़ी ज़्यादा है, तो आपको कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलने वाली। और अगर मैं AE JE की कैटेगरी में बात करूं तो AE JE में हाँ कुछ वैकेंसीज़ हैं, बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ नहीं है, जैसे सिविल में बहुत वैकेंसीज़ हैं, हर दूसरे तीसरे दिन नोटिफिकेशन में आपको वैकेंसीज़ मिलेंगी। बट आप प्रिपरेशन करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि आरआरबी JE का जो नोटिफिकेशन है वो अभी आ सकता है, अभी दो तीन सालों से नहीं आया है, बट आरआरबी JE का पैटर्न है हर दूसरे तीसरे चौथे साल तक एग्ज़ाम रिपीट होता है, तो वो एक ऑप्शन आपके लिए बन सकता है। दूसरी चीज़, बार का एस आर ओ में मैकेनिकल के अच्छे नोटिफिकेशन आ जाते हैं, उसमें आप जा सकते हो। SSC JE 2024 आप टारगेट कर सकते हो, उसमें आपका हो सकता है, ठीक है। बाकी ये इंडिविजुअल चॉइस है, अगर आप आगे हायर स्टडीज़ पढ़ना चाहते हो, आप चाहते हो कि और डिग्रीज मुझे मिल जाएं, तो कोई बुराई नहीं है उसमें। और बीटेक के साथ भी आप तैयारी कर सकते हो, ये भी कोई कंपल्शन नहीं है कि मैं बीटेक करने जाऊंगा तो SSC JE की तैयारी नहीं कर पाऊंगा। आज हमारे पास बहुत सारे बीटेक के बच्चे हैं जो JE की तैयारी कर रहे हैं, बीटेक भी कर रहे हैं, JE की भी तैयारी कर रहे हैं। जब मैं ऑफलाइन में पढ़ाती थी कोविड से पहले, तो वहाँ पर भी बहुत बच्चे आते थे बीटेक के, बीटेक भी कर रहे थे, तैयारी भी कर रहे थे, ठीक है। तो आप ये खुद से पूछो कि आपको क्या बेटर आपके लिए लगता है, क्योंकि आपकी सिचुएशन आप जानते हो, ठीक है। बाकी अभी बातें कर लेंगे, कैलकुलेशन कर लेने तो, वरना ये कैलकुलेशन बीच में ब्रेक हुई तो सब आप लोग भूल जाओगे, फिर दिक्कत होगी, ठीक है। तो हमने क्या करा, tan beta one perpendicular upon base लिख दिया। अब यहाँ पर आप V W one U one की यही फॉर्मूला मैं ले जाके उधर लिख रही हूँ, फिर आपको पूरी कैलकुलेशन दिखाऊंगी, ठीक है। एक कैलकुलेशन अपन लोगों की ये कंप्लीट हो गई है।
अब एक कैलकुलेशन मैं यहाँ पर और कर रही हूँ कि हमारा जो टैन बीटा वन है ये V F upon V W one minus U one है, इसको उधर ले जाइए, टैन बीटा नीचे ले आइए, तो ये हो जाएगा V W one minus U one is equal to the V F upon tan beta one. One upon tan beta one होता है कॉट बीटा वन। मैं you one इधर ले जाती हूँ, इसको इधर भेज देती हूँ, क्योंकि मुझे निकालना तो you one ही है। तो ये हो जाएगा V W one minus V F cot beta one, ठीक है। अब वी डब्ल्यू वन की जगह हम क्या रख सकते हैं, देखो ऊपर निकाला है, तो ये हो गया V F cot alpha one minus V F cot beta one. तो आप देख पा रहे होगे बेटा कि हमने इस तरीके से you one को भी निकाल लिया है, ठीक है। SSC JE with civil भाई बहुत ही बढ़िया है। AE JE में इस समय civil engineering स्टूडेंट्स जितने ज़्यादा प्रिविलेज्ड है ना, कोई भी डिपार्टमेंट नहीं है, ट्रस्ट मी। हर दूसरे तीसरे दिन सिविल की वैकेंसीज हैं, एक दो वैकेंसीज नहीं है, सौ वैकेंसीज हैं, दो सौ वैकेंसीज हैं, चार सौ वैकेंसीज हैं, कई बार हज़ारों में भी वैकेंसीज आ रही हैं। तो civil engineering अगर आप कर रहे हो और आप AE JE की प्रिपरेशन करना चाहते हो, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप जूनियर इंजीनियर बन जाओगे, असिस्टेंट इंजीनियर बन जाओगे, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं as compare to other departments, ठीक है। हाँ हाँ भाई ये तो है, बीटेक डिप्लोमा प्लस बीटेक वालों आप थोड़े ज़्यादा एलिजिबल हो जाते हो। पढ़ाई करो, अभी आपकी पढ़ाई करने की उम्र है, ठीक है, अभी पढ़ाई करते रहो, JE की पढ़ाई करो, बीटेक भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पर you one की वैल्यू रख रही हूँ, कोई बुरा नहीं मानेगा, कोई बुरा नहीं मानेगा। Cot alpha one minus V F tan, नहीं टैन नहीं हुआ, अब ये कॉट बीटा वन बन गया, कॉट बीटा वन, ठीक है। कैलकुलेशन देख लियो, ये हो जाएगा आर बराबर one minus V F square बाहर निकालो जरा, क्या बच गया, cosec, cosec square alpha one minus one divided by two, ऐसे ही रखो, एक वी एफ ये है, एक वी एफ यहां से निकाल लो, वी एफ स्क्वायर हो गया, साथ में आपको क्या मिला, कॉट अल्फा वन, ब्रैकेट में मिला cot alpha one minus cot beta one, cot beta one, ठीक है जी। तो देखो यहां पर अगर आप देखोगे तो वी एफ से वी एफ कट जाएगा, खत्म हो गया। आर की वैल्यू कितनी आ गई, वन माइनस एक बटे दो, वन माइनस एक बटे दो। अच्छा ये बताइए cosec square alpha one minus one कितना होता है, कोई बता सकता है? Cosec square alpha one minus one कितना होगा? आंसर करिए, आंसर करिए, आंसर करिए, आंसर करिए फटाफट।
कॉट अल्फा, बहुत ही बढ़िया, याद रखना cosec square alpha one minus one, cot alpha one का स्क्वायर बनेगा। नीचे एक और कॉट अल्फा वन लिखा है, वो कट जाएगा तो सिंपल मिलेगा एक cot alpha one divided by bracket में मिलेगा cot alpha one minus cot beta one. आ गया फॉर्मूला डिग्री ऑफ रिएक्शन का, आ गया फॉर्मूला डिग्री ऑफ रिएक्शन का। आई बात समझ में? जल्दी से मुझे बताइए, फॉर्मूला समझ आया? इससे डिग्री ऑफ रिएक्शन निकालोगे बेटा, वैल्यूज देगा, ब्लेड एंगल्स देगा, अल्फा वन बीटा वन की वैल्यू देगा, आपसे पूछेगा डिग्री ऑफ रिएक्शन। बहुत स्पेशल बता दूं, डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछता है SSC JE के एग्जाम में, आपसे डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछा जाता है, ठीक है। तो ये बात हो गई हमारी किसकी, डिग्री ऑफ रिएक्शन की, ठीक है। अब आगे चलते हैं, कुछ दो चार और कैलकुलेशंस हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ, फिर सेशन हमारा क्लोज हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से सुनियो। अदर वर्किंग प्रोपोर्शंस की अगर मैं बात करूं, अदर वर्किंग प्रोपोर्शंस की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको निकालना होगा width of the runner to the diameter of the runner. Width, width of runner, width of the runner to the, to the diameter of the runner. अब देखो ये क्या है, डेटा है, ठीक है। ये क्या है बेटा, डेटा है। विड्थ को बी से रिप्रेजेंट करते हैं, डायामीटर को डी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम एन भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। This is also known as the N. तो इसकी वैल्यू जो है बेटा ये पॉइंट वन से पॉइंट फोर फाइव तक वेरी करती है, इसको एन भी बोल देते हैं, ठीक है। Width of the runner to the diameter of the runner, ये एन कहां से कहां तक वेरी करेगा, एन वेरीज फ्रॉम 0.1, ये ज्योमेट्री से रिलेटेड है, ठीक है, टू 0.45। किसकी ज्योमेट्री से रिलेटेड, turbine, francis turbine की ज्योमेट्री से रिलेटेड। जो हम रनर यूज कर रहे हैं उसका विड्थ बटे डायामीटर का जो रेशियो होता है ये 0.1 से 0.45 तक वेरी करता है, ठीक है। इसके अलावा एक, एक टर्म होता है flow velocity, flow ratio, sorry flow ratio. तो याद रखो फ्लो रेशियो क्या होता है, फ्लो रेशियो को हम जनरली साइन से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ये होता है flow velocity divided by spouting velocity, ठीक है। अच्छा ये बताओ, ये जो स्पाउटिंग वेलोसिटी है ये कौन सी वेलोसिटी है, आइडियल वेलोसिटी है at the inlet of the runner. किससे रिप्रेजेंट करते हैं बताइए? इनलेट पर जो वेलोसिटी दे रहे हैं, जो ब्लेड से जाके टकरा रही है, वो कौन सी वेलोसिटी है, एब्सोल्यूट वेलोसिटी। मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया था ये फॉर्मूला था CV under root two G H. ये स्पाउटिंग वेलोसिटी नहीं है, स्पाउटिंग वेलोसिटी थ्योरेटिकल वाली होगी। कैसे थ्योरेटिकल निकालेंगे, ये सीवी हटा दो, सिर्फ under root two G H लिखो, ये वेलोसिटी कहलाती है स्पाउटिंग वेलोसिटी।
Ideal velocity of the jet, ideal velocity of the jet is known as spouting velocity. ये एक्चुअल वेलोसिटी है, ये थ्योरेटिकल वेलोसिटी है। थ्योरेटिकल मींस आइडियल वेलोसिटी। तो याद रखना बेटा, flow velocity divided by two G H, ये फॉर्मूला होता है आपका किसका, फ्लो रेशियो का, ठीक है। अब मुझे बताओ स्पीड रेशियो का फॉर्मूला क्या लिखवाया था, वो यहाँ पर सेम ही रहेगा। ये आपका क्या है, flow velocity, flow velocity, flow velocity, और ये क्या है बेटा, स्पाउटिंग वेलोसिटी, स्पाउटिंग, इसका एक नाम है स्पाउटिंग वेलोसिटी, ठीक है। और इसको ideal velocity of the ideal velocity at the inlet of the turbine भी बोल सकते हो, जिसे एब्सोल्यूट वेलोसिटी बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक चीज हो गई। दूसरी चीज हमने क्या पढ़ी थी, स्पीड रेशियो पढ़ा था। ये तो हमने आपको पेल्टन turbine में ही बता दिया था कि कैसे पिक्चर में आया। तो स्पीड रेशियो को किससे रिप्रेजेंट करा था बेटा, के यू से, के यू से। ये क्या था, blade velocity divided by under root two into G into H. ये फॉर्मूला निकल के आया था स्पीड रेशियो का। अब यहां पर आपको याद क्या रखना है बेटा, वैल्यूज। हमेशा ध्यान रखो, ये जो आपको फ्लो रेशियो दिख रहा है इसकी जो रेंज है, आपसे रेंज पूछेगा, फॉर्मूला तो सब में सेम ही रहेगा, 0.15 से लेकर 0.30, ये बेटा रेंज है। यहां से लेकर यहां तक स्पीड रेशियो आपका वेरी करता है, सॉरी फ्लो रेशियो आपका वेरी करता है, ठीक है ना। देखो 0.15 से 0.3 का जो आपका रेंज है ये आपको ध्यान रखनी है। ये कहां से कहां तक करता है, 0.6 से लेकर 0.9। जो स्पीड रेशियो होगा इसकी जो रेंज है, इसकी जो रेंज है वो कितनी है, 0.6 से लेकर 0.9। और फ्लो रेशियो की जो रेंज है francis turbine के केस में वो कितनी है, 0.15 से लेकर 0.30। रेंज पूछी जाएगी, फॉर्मूलाज कम पूछे जाएंगे, रेंजेस ज्यादा पूछी जाएंगी, क्योंकि मैंने आपको बताया डेटा बेस्ड क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं, ठीक है। समझ आ गई, समझ आ गई। अब आगे बात करते हैं डिस्चार्ज थ्रू दी turbine, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितना turbine से डिस्चार्ज हुआ। ध्यान से सुनिए, discharge through, discharge through Francis turbine, ठीक है। अब आप एक चीज ये समझो, ये जो डिस्चार्ज हो रहा है ये रनर के थ्रू हो रहा है। अगर मैं रनर आपको सीधा सीधा सर्कुलर व्हील की तरह ना दिखा के ऐसे दिखाऊं तो कोई समस्या तो नहीं है।
मुझे बताइए ब्लेड्स कैसे लगे होंगे? ऐसे लगे थे ब्लेड्स, ऐसे लगे थे? जल्दी से मुझे बताओ। इससे कट मिल जाएगा, इससे मिल जाएगा, इससे मिल जाएगा, इससे मिल जाएगा। समझ आ रही है बात? यही तो है रनर, यस और नो जवाब दो। यही तो है रनर, यही तो है रनर। ये रनर का डायामीटर है, ये रनर का डायामीटर है, इसमें ब्लेड लगा है। अगर ब्लेड को देखोगे तो अगर रेडियली इन है, ये इनलेट है, ये एग्जिट है। रेडियली आउट है तो सेंटर पर इनलेट मिलेगा और बाहर एग्जिट मिल जाएगा। सेंटर पर इनलेट, बाहर एग्जिट। ये क्या है? विड्थ ऑफ द रनर हो गया। ये क्या है? डायामीटर ऑफ द रनर हो गया। इनलेट पर निकालेंगे तो इनलेट पर डायामीटर देखेंगे ब्लेड के पर्सपेक्टिव से। अगर एग्जिट पर निकालेंगे तो वहां पर कितना हमको डायामीटर मिल रहा है वो देखेंगे, ठीक है। तो आप अगर देखोगे तो फ्रांसिस में तो रेडियल फ्लो होता है ना, फ्लो ऐसे होगा, रेडियली अंदर जाएगा। तो आप खुद सोचो जो एरिया होगा, क्योंकि डिस्चार्ज का सिंपल फॉर्मूला है area into velocity, area into velocity, मगर जो एरिया होगा उसका फॉर्मूला क्या होने वाला है? आप खुद मुझे बताओ कि अगर कोई सिलेंडर है, अगर कोई सिलेंडर है, इसका डायामीटर डी है, इसकी लेंथ एल है, और हमें ये सरफेस एरिया देखना है, मतलब ये सरफेस एरिया का मतलब क्या है? अगर ये कोई सिलेंडर है, इसका लेंथ एल है, इसका डायमीटर डी है, तो ये जो सरफेस एरिया इसका फॉर्मूला कितना होता है? क्या pi into D into L होता है? बताइए, क्या pi into D into L होता है? सरफेस एरिया की बात कर रही हूँ, क्रॉस सेक्शनल एरिया की बात नहीं कर रही हूँ। सरफेस एरिया की बात कर रही हूँ, क्रॉस सेक्शनल एरिया की बात नहीं कर रही हूँ। बताइए क्या pi into D into L होता है फॉर्मूला? सोच के बताओ, हाँ ना में जवाब दो, फिर आगे चलेंगे, रट्टा नहीं मारना। जल्दी से मुझे बताओ, रनर को छोड़ो, सिलेंडर के एरिया को सोचो। क्या pi into D into L होता है? बिल्कुल होता है। यहां पर डिस्चार्ज का फॉर्मूला तो वही है, एरिया इंटू वेलोसिटी। अगर इनलेट पर निकालेंगे तो पाई इनलेट पर जो रनर का डायामीटर होगा, इनलेट पर जो विड्थ होगा, ठीक है, क्योंकि ब्लेड के थ्रू ही फ्लूइड फ्लो हो रहा है, pi into D into B one. और ये मुझे बताओ डिस्चार्ज के लिए कौन सी वेलोसिटी रिस्पॉन्सिबल थी? We one के दो कंपोनेंट करे थे, एक वर्ल कंपोनेंट था, एक फ्लो कंपोनेंट था। मैंने आपको बताया था कि जो वर्ल कंपोनेंट है वो रनर को नचाने में काम आएगा। Whirl component is responsible for the rotation of the runner and flow component is responsible for the discharge. Flow component is responsible for the discharge. तो जब डिस्चार्ज निकाल रहे हो तो ना V1 रखोगे ना VR1 रखोगे, वो कंपोनेंट रखोगे जो डिस्चार्ज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो VF1 आ जाएगा is equal to the exit पर निकालेंगे तो पाई D2 विड्थ लेंगे B2 और साथ में क्या आ जाएगा VF2 आ जाएगा। ये आ गया फॉर्मूला।
ये आ गया फॉर्मूला, ठीक है, ये आ गया बेटा फॉर्मूला। तो ये डिस्चार्ज का फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। अब होता क्या है, जब हम रनर का पूरा डाया ले रहे हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि, ध्यान से समझिए मेरी बात, जब हम रनर का पूरा डायामीटर लेते हैं बेटा तो हम ये मान के चलते हैं कि पूरे डायामीटर से फ्लो फ्लूइड अंदर जा रहा है। यही तो मान के चल रहे हैं, हाँ और ना में जवाब दो कि हर तरफ से फ्लूइड अंदर जा रहा है। मतलब अगर मैंने डायामीटर बोला है ना तो ये पूरा डायामीटर हम यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं। मतलब पाई डी क्या है, इसका पेरीमीटर हो गया ना। तो पाई डी का मतलब क्या है बेटा, अगर मैं पाई और डी की बात करूं तो मैं ये कंसिडर कर रही हूं कि पूरे पाई डी से, पूरे पाई डी से क्या हो रहा है, फ्लूइड अंदर जा रहा है, है कि नहीं है? यही कंसिडर कर रही हूं, पूरे पाई डी से फ्लूइड अंदर जा रहा है। पाई डी इंटू फिर विर्त ऑफ विर्त ले लेते हैं, रनर की विर्त कितनी है, वो अनदर डायमेंशन हो गई जो आपको भी विजिबल नहीं है। फिर से सुनो मेरी बात, यहाँ पर अगर नहीं समझाना तो फॉर्मूला नहीं समझ आएगा, फिर रटते फिरोगे जैसे अभी तक करते आ रहे हो। ध्यान से समझियो, पाई डी तो यही लिया है ना, ये रनर है, ये इसकी ब्लेड्स लगी हुई हैं, ठीक है, इस तरीके से। और अगर मैं पाई डी ले रही हूँ, इसका मतलब है मैं मान रही हूँ कि पूरे सरकमफेरेंस से, पूरे सरकमफेरेंस से, पूरे सरकमफेरेंस से क्या है, फ्लूइड अंदर जा रहा है, फ्लूइड अंदर जा रहा है। मगर एक चीज़ तो देखो ना, इसमें बीच बीच में ब्लेड्स भी तो हैं, इसमें बीच बीच में ब्लेड्स भी तो हैं, उनकी भी तो कुछ थिकनेस होगी। अगर मैं ब्लेड्स दिखाऊं तो देखो, एक ब्लेड ये लगी है थिकनेस के साथ, एक ब्लेड ये लगी है थिकनेस के साथ, एक ब्लेड ये लगी है थिकनेस के साथ। आप मुझे बताओ कि अगर मैं एकदम सही डायग्राम बनाऊं जिसमें मैं ब्लेड की थिकनेस को भी कंसिडर कर लूं, तो क्या ये पाई डी लिया हुआ सही होगा? ये सब्जेक्ट जो है ना बहुत लेंदी भी है, बहुत छोटा भी है, इजी भी है और टफ भी है, कुछ कह नहीं सकते। hydraulic machine इसीलिए बच्चा पढ़ता नहीं है। आप देख लो ना, यूट्यूब पे फ्री कोर्स करा रही हूँ, कितना बच्चा पढ़ रहा है, मुश्किल से मैक्सिमम देखोगे तो चार सौ, चार सौ, पाँच सौ बच्चा देख रहा है। कुछ लाइव तो कम देख रहे हैं, रिकॉर्डेड में लोग ज़्यादा देख रहे हैं। सारी वीडियोस उठा के देख लो, पाँच सौ बच्चा पढ़ रहा है। छोड़ देते हैं ना लोग, क्या करेंगे इतना टेंशन लेके, क्या करेंगे। तो हमको क्या करना पड़ेगा बेटा, इस पाइडी में से ब्लेड की थिकनेस को घटाना पड़ेगा। अगर एक ब्लेड होगी तो एक थिकनेस को घटाएंगे, मगर अगर एन नंबर ऑफ ब्लेड्स हुई तो सबकी थिकनेस को घटाना पड़ जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखियो कि एक जो दूसरा आंसर इस, अच्छा इसको मैं मिटा रही हूँ, पहले हामी भर दो कि हाँ ये मैम आपने सही लिखा है कि पहले तो ये पाइडी था, फिर आपको थिकनेस, ब्लेड्स भी तो है ना बीच बीच में, तो ब्लेड्स की थिकनेस को घटाना पड़ेगा। एक ब्लेड की थिकनेस है टी, तो अगर total N number of blades हैं तो एन टी लिखना पड़ेगा। अब एन क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ ब्लेड्स हो जाएगा, ठीक है। तो करेक्शन करना पड़ेगा, करेक्शन करना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर आप ब्लेड की थिकनेस को कंसिडर करके फॉर्मूला बनाओगे तो फॉर्मूला बनेगा, ध्यान से देखियो, Pi into D minus N T साथ में आ जाएगा। अच्छा एक जनरल लिख देते हैं, फिर डी वन बी वन तो आप लोग खुद ही कर लेते हो ना, डी वन बी वन तो आप लोग खुद ही कर लेते हो। Pi D minus N T ये लिखा, फिर बी लिखा और फिर फिर लिखा फ्लो वेलोसिटी। अब वन के लिए, लिए लिखोगे तो ये D one B one V F one कर देना, टू के लिए लिखोगे तो D two B two V F two कर देना, ठीक है ना। वन के लिए लिखोगे तो डी वन हो जाएगा, ठीक है, बी वन हो जाएगा, वी एफ वन हो जाएगा, और ऐसी टू के लिए लिखना तो D two B two V F two कर देना। आया समझ में? एन क्या है? अगर समझ आ रहा है तो एन क्या है? नंबर ऑफ ब्लेड्स हैं, नंबर ऑफ ब्लेड्स या वेन्स बोल लो, ठीक है। टी क्या है? थिकनेस है। टी क्या है बेटा? थिकनेस है, thickness of thickness of the blade है। वी क्या है? विड्थ ऑफ द रनर है, ठीक है। डेली फाइव घंटा स्टडी करता हूँ, रिवीजन कर रहे हो, पाँच घंटे में कर क्या रहे हो ये पता लगाओ, ठीक है। तो आज का सेशन बेटा खत्म हो चुका है। एक लाइन बस यहाँ पर और याद कर लो, fourneyron turbine जो है उसका सब कुछ सेम होगा, सब कुछ सेम होगा, बस फर्क क्या होगा वो लिख लो, वरना बोलोगे कि फॉर्नीरॉन तो पढ़ाया ही नहीं। भाई फॉर्नीरॉन कोई अलग से नहीं पढ़ाता है, बस एक लाइन लिखवा देते हैं, सबके सब कुछ समझ आ जाता है। fourneyron turbine is a, याद रखो, Fourneyron turbine, fourneyron turbine is a is a outward flow, outward flow reaction turbine. बाकी सब कुछ सेम रहेगा। Reaction turbine, outward flow reaction turbine, ठीक है जी, याद रखिए। fourneyron turbine क्या है? आउटवर्ड फ्लो रिएक्शन turbine है। वो क्या थी? फ्रांसिस क्या थी? इनवर्ड फ्लो रिएक्शन turbine थी। बात समझ आ गई? फटाफट कुछ सवालों के जवाब हैं दे दो और फिर घर जाओ। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, पैंतालीस पैंतालीस सेकंड आपको देती जाऊंगी, आप आंसर करते जाओ, कहानी खत्म। कल बेटा ऑफ रहेगा, सैटरडे संडे आपका ऑफ रहेगा। मंडे को कैप्लान एंड प्रोपेलर कराऊंगी, ट्यूसडे को सेंट्रीफ्यूगल पंप करा के ख़त्म कर दूंगी hydraulic machine. दो दिन क्लासेस और चलेंगे। आपका मेजर 80% पोर्शन पूरा कंप्लीट हो जाएगा और बचा हुआ जो 20% है उसमें बहुत कुछ है, उसको मत करो तो ज़्यादा फायदे में रहोगे, ठीक है। सही जवाब दीजिए, इनमें से कौन सी turbine mixed flow reaction turbine है? SSC je का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कल एग्जांपल देके बताया भी था कैसे सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
फ्रांसिस, francis turbine क्या है? रेडियल फ्लो turbine है। कैप्लान प्रोपेलर turbine क्या है? एक्सियल फ्लो turbine है। और मॉडर्न francis turbine बेटा क्या है? एक मिक्स्ड फ्लो turbine आपके लिए होने वाली है। बहुत ही बढ़िया, सही है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका जवाब दो। पेल्टन व्हील है, turbine use ninety one, ninety eight point one kilowatt water power use होती है। हैविंग ओवरऑल एफिशिएंसी कितनी है बेटा? 0.7 है। Find out the power developed by the Pelton wheel. ये कौन सी पावर पूछ रहा है? Runner power. Pelton wheel जो पावर डेवलप कर रही है वो रनर पावर होती है। जवाब दो, 45 सेकेंड है, आंसर करो, कौन सा आंसर सही होगा? बहुत ही बढ़िया। ओवरऑल एफिशिएंसी दी है, देखो वाटर पावर का मतलब क्या है? हाइड्रोलिक पावर गिवन है, कितनी है? 98.1 किलोवाट, ठीक है। और power developed by the Pelton turbine, अच्छा Pelton wheel turbine, power developed by the Pelton wheel turbine बोल रहा है, तो ये कौन सी पावर है? ये आपकी शाफ्ट पावर है। पेल्टन व्हील turbine मतलब turbine ने कितनी पावर डेवलप करी, ये शाफ्ट पावर है। मुझ-, मैंने सिर्फ पेल्टन व्हील पढ़ा, ठीक है, सही कर लेना भाई। ओवरऑल एफिशिएंसी हो जाएगी आउटपुट अपॉन इनपुट। मैंने आपसे बोला था ना, शाफ्ट पावर या तो निकलवा लेता है या तो दे देता है, यहाँ पर निकलवाया गया है। Shaft power is equal to the 98.1 into 0.7 हो जाएगा, ठीक है। सेवन वन ज़ा सेवन, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा? 68 हो जाएगा। तो ये आ गया आपका 68.67 किलोवाट, 68.67 किलोवाट। ये भी सवाल आपका पूछा जा चुका है, ठीक है, बढ़िया, सब लोग कर पा रहे हो, सही है। पेल्टन व्हील turbine मतलब फाइनल आउटपुट पूछ रहा है आपसे। अगला सवाल, पेल्टन व्हील 6000 किलोवाट डेवलप करता है, कितने हेड पर? 100 मीटर हेड पर। डिस्चार्ज करता है 8 मीटर क्यूब प्रति सेकंड का। ओवरऑल एफिशिएंसी बताइए, ये कौन सी पावर दी गई है? पेल्टन व्हील पावर डेवलप कर रहा है, ठीक है। एप्लीकेशन पर तो बेटा पूरा कोर्स चलता है ना, technical, non technical, theory, practice, DPPs, test, पूरा चलता है। <laughs> वैसे मोदी जी आपको पढ़ने की क्या ज़रूरत है? <laughs> आप तो देश के प्रधानमंत्री हैं, आपको पढ़ने की क्या ज़रूरत है? बताइए, इसका जवाब दीजिए, क्या होगा इसका आंसर?
कौन सी पावर गिवन है, क्या पहचान पा रहे हो? ऑप्शन ए। चलो, ये जो पावर है पेल्टन व्हील ने डेवलप करी है ना, तो ये पेल्टन turbine ने डेवलप करी है, तो ये शाफ्ट पावर होगी 6000। कितना दे रहा है? किलोवाट में, ठीक है। हेड दिया हुआ है कितना बेटा? 100 मीटर। इसी के साथ डिस्चार्ज दिया हुआ है कितना, कितना दिया हुआ है? 8 metre cube per second. Overall efficiency निकालनी है तो ओवरऑल एफिशिएंसी होती है shaft power, hydraulic power. Shaft power discharge head देख के समझ आ रहा है कि पावर होगी rho Q G into H, यही तो पढ़ा था हाइड्रोलिक पावर। शाफ्ट पावर बेटा 6000 किलोवाट लिख दो, डिवाइड कर दो, यहाँ पर देखो वाटर ही होगा तो डेंसिटी 1000 हो गई, डिस्चार्ज कितना हो गया 8 हो गया, जी को 10 ले लो और हेड कितना दिया है बेटा 100 ले लो। मगर आपकी जो ये पावर निकलेगी ये वॉट में निकलेगी, इसको 1000 से डिवाइड करके इसको भी किलोवाट में चेंज कर लो, तो हज़ार हज़ार कट जाएगा, ये 3 जीरो भी कट जाएंगे, छः बटे आठ आ गया, तीन बटे कितना आ गया 4 आ गया, तो आंसर कितना आ जाएगा 3/4 से। कितनी परसेंटेज आपको देखने को मिलेगी 3/4 पे, बताइए जल्दी से आंसर करिए बेटा कमेंट सेक्शन में, कितना देखने को मिलेगा? 6/8 है ना, 2 से डिवाइड करेंगे 3/4 आएगा, कितना परसेंटेज आएगा? बहुत ही बढ़िया 75। तो जितने बच्चों ने 0.75 या 75% निकाला है वो सब के सब सही हैं। चलो ऐसे ही लिख दे रहे हैं, और 75%, ठीक है। तो न्यूमेरिकल इसी तरीके से छोटे छोटे आएंगे, ऑप्शन सी सही होगा, काफ़ी सारे लोगों ने निकाल दिया है, ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं है। अगला सवाल सही है। अगला सवाल, डिग्री ऑफ रिएक्शन 0 किस में होती है? रिएक्शन turbine, ड्राफ्ट, इम्पल्स और नन। किसमें डिग्री ऑफ रिएक्शन आपको बेटा 0 मिलेगा? सीधा जवाब है, सीधा जवाब।
ठीक है, बताइए डिग्री ऑफ रिएक्शन, ठीक है, तो degree of reaction reaction turbine में होगी, ड्राफ्ट ट्यूब कोई turbine थोड़ी ना है, नन आंसर नहीं होगा। Option C will be your correct answer. Impulse turbine में डिग्री ऑफ रिएक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है। एक सवाल ये करके दिखाओ, देखते हैं कितने बच्चे ये सवाल कर पाते हैं, देखते हैं कितने बच्चे ये सवाल कर पाते हैं। बढ़िया सवाल है, आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा स्केच इंपल्स turbine की ब्लेड को रिप्रेजेंट कर रहा है। थोड़ा सा दिमाग और सही आंसर। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, सही है भाई, सही है। बकेट शेप है तो इनमें से देख लो कौन सा बकेट शेप लग रहा है। तो आप बोलोगे कि मैम ऑप्शन ए जो है ये थोड़ा सा बकेट शेप लग रहा है, ठीक है ना, यही तो लग रहा है बकेट शेप, बाकी तो बकेट शेप है नहीं। तो इस तरह से सवाल आपका पूछ लेता है। सही है भाई, आगे चलते हैं बेटा। एक और सवाल देखो जो मैंने आपसे बोला था ना, इसका जवाब दो। Maximum efficiency in the case of Pelton wheel, Pelton wheel के केस में मैक्सिमम एफिशिएंसी क्या हो जाएगी? आंसर करो बेटा। पेल्टन व्हील के केस में बेटा मैक्सिमम एफिशिएंसी क्या हो जाएगी? लेट्स सी कि आपको कितना एफिशिएंसी का फॉर्मूला याद है, बताइए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। फॉर्मूला क्या निकाला था बेटा? फॉर्मूला निकाला था कि हाइड्रोलिक एफिशिएंसी जो है ये होगी दुई two by V U by V one, one minus U by V one, one plus K cos beta, one plus K cos beta. Maximum के लिए ये जो स्पीड है ये किसके बराबर होनी चाहिए? वी वन बाई टू के बराबर होनी चाहिए, हाफ होना चाहिए। तो you by we one कितना हो जाएगा? एक बटे दो हो जाएगा। रख दो बेटा यहाँ पर, ठीक है, दो हो गया, एक बटे दो हो गया, वन माइनस एक बटे दो हो गया, वन प्लस के नहीं दिया है ना, के की वैल्यू वन मान लो, ठीक है, तो कॉस बीटा मिल जाएगा। ये दुई ये दुई निपट लिया, one minus one by two one by two हो जाएगा, तो हमको मिल जाएगा वन प्लस कॉस बीटा बटे दो। आंसर ऐसे निकाल पाओगे अगर अच्छे से पढ़ाई करोगे। ऑप्शन बी। समझ आ रहा है कि कैसे सवाल पूछे जा रहे हैं? मैंने नहीं बनाया ये सवाल, मैं बना ही नहीं रही हूँ, मैं दिखा रही हूँ खाली बस, ठीक है। एक और सवाल है, एक और सवाल है, उसको भी करते जाओ फिर जाओ, ठीक है। चलो।
इसका आंसर करो। बढ़िया सवाल है। आपको ऐसा लग रहा होगा ना कि ग्रॉस हेड नेट हेड का तो कुछ चक्कर समझ आया नहीं, उसका तो कोई क्वेश्चन करा नहीं। लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का कर लो, फिर छुट्टी। This is the last question of the session. Gross head available to the hydroelectric power, hydro, hydraulic power plant is 100 meter. The utilized head in the runner of the hydraulic turbine is 72. If the hydraulic efficiency of the turbine is 90%, then pipe friction head is estimated to be. सोचो बेटा कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है ये जीपी के क्वेश्चन है, इसको ध्यान से सोचो, फिर वीडियो ओपन करके कमेंट करना, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर पुट करना, मैं देखूंगी, चेक करूंगी, लाइक करूंगी, ठीक है। और फिर मंडे को इसका सॉल्यूशन बताऊंगी। एक सवाल तो बनता है ना, इतना सारा आपने पढ़ा है, अब एक सवाल तो बनता है कि आप खुद से सोचो, विचारो और जवाब दो। ये क्वेश्चन ऑलरेडी अपन लोग कर चुके हैं, ये वाला क्वेश्चन भी हो चुका है प्रीवियस सेशन में, ठीक है। तो ये बेटा जीपी के क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। विल बी कंप्लीट, बता देती हूँ, ट्यूसडे को क्लोज करेंगे, ठीक है। मंडे को चलेगा, मंडे को चलेगा कैपलान एंड प्रोपेलर, ट्यूसडे को चलेगा सीपी सेंट्रीफ्यूगल पंप, उसके बाद इसको क्लोज करेंगे, ठीक है। तो दो दिन और सेशन आपके चलेंगे, उसके लिए आप रेडी रहना। ये क्वेश्चन का आंसर मुझे ज़रूर देना। होपफुली आज आपको francis turbine का पूरा परफॉर्मेंस पैरामीटर सारे समझ आ गए होंगे। वर्किंग प्रिंसिपल और जो भी उसके पार्ट्स थे वो हमने प्रीवियस सेशन में डिस्कस कर लिए थे। तो इसको पढ़ने के बाद जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे आपसे क्वेश्चन बनेंगे नो डाउट। बाकी क्वेश्चंस तो मैं भी आपको करा ही रही हूँ, ठीक है। After that start open channel flow, नहीं बेटा अभी तो ओपन चैनल फ्लो वगैरह स्टार्ट नहीं होगा, बट हाँ definitely I will plan something good जो आपके लिए बेनिफिशियल ही होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट सब्जेक्ट भी बता दूंगी बेटा, ठीक है। So thank you very much, good bye, take care. मिलते हैं अब आपसे डायरेक्ट मंडे को सुबह 10 बजे with the new topic that is your Kaplan and propeller turbine. Thank you.